Welcome to Shabana's kitchen. आज हम बनाएँगे besan Mutton chops और egg Mutton chops. ये बहुत आसान रेसिपी है और खाने में बहुत टेस्टी भी है। इसके लिए हम लेंगे 500 ग्राम्स मटन चॉप्स। पहले हम मटन चॉप्स को मैरिनेट करने के लिए मसाला रेडी कर लेंगे। उसके लिए हम लेंगे दो टेबलस्पून हरी मिर्च और अदरक लहसुन की पेस्ट, एक टीस्पून हल्दी पाउडर, दो टीस्पून लाल मिर्च पाउडर, दो टीस्पून धनिया पाउडर और नमक स्वाद के अनुसार और एक नींबू का रस। ये मटन चॉप्स गर्मा गर्म खाने का मज़ा ही कुछ और है। अब ये सब मसालों को अच्छी तरह से मिला लेंगे और वन बाय वन ऐसे मटन चॉप्स को मसालों के साथ अच्छे से मिला लेंगे। आप इसको स्टोर करके फ्रीज़र में भी रख सकते हैं। सभी मटन चॉप्स को ऐसे अच्छे से मसाला लगा लेंगे और उसको एक घंटे के लिए मैरिनेट करने रख लेंगे। अब एक घंटे के बाद उसको कुकर में पकने रख देंगे और ये मसाले वाले बर्तन में पाव कप पानी लेंगे और उसको उसमें डाल देंगे और प्रेशर कुकर को बंद करके उसको प्रेशर कुक करने रख देंगे। उसको एक सीटी हाई फ्लेम पे और तीन सीटी लो फ्लेम पे करेंगे। मटन चॉप्स पके वहाँ तक उसको फ्राई करने के लिए आटे की पेस्ट बना लेंगे। उसके लिए हम लेंगे चार टेबलस्पून चने का आटा, वन टीस्पून लाल मिर्च पाउडर और नमक स्वाद के अनुसार। फिर उसमें पानी को ऐसे स्लोली स्लोली ऐड करते जाएँगे, जिससे आटे में लम्स नहीं पड़ते और आटे की ऐसे पेस्ट बना लेंगे। मैंने वीडियो में बताई है इस तरीके से पेस्ट बना लीजिए। अब हम कुकर खोल के देख लेंगे। ये हमारी मटन चॉप्स अच्छे से पक गई है। अब इसमें जो थोड़ा पानी बचा है उसको लो फ्लेम पे ऐसे बंद कर लेंगे, जिससे मसाला जल न जाए। चॉप्स पे ये मसाला अच्छी तरह से ऐसे मिल गया है। अब एक फ्राई पैन में डीप फ्राई करने के लिए ऑयल लेंगे। तेल गर्म होने के बाद पकी हुई मटन चॉप्स को ऐसे आटे में अच्छे से मिला के उसको फ्राई करने रख लेंगे। स्टोव की फ्लेम को लो रखिए और वन बाई वन सभी मटन चॉप्स को ऐसे आटे में मिला के उसमें फ्राई करने रख लीजिए। और लो फ्लेम पे उसका हल्का गोल्डन ब्राउन कलर हो वहाँ तक सभी साइड से फ्राई कर लीजिए। ये मटन चॉप्स गर्मा गर्म नींबू का रस ऊपर छिड़क के खाने से बहुत स्वादिष्ट लगती है। ये हमारी बहुत टेस्टी डिलीशियस गर्मा गर्म besan Mutton chops बन के रेडी हो गई। आप एक बार मेरी ये रेसिपी ट्राई कीजिए, बहुत आसान है और बहुत टेस्टी भी है।
अब हम egg Mutton chops बनाएँगे। उसके लिए मैंने दो अंडे लिए हैं और उसमें हम डालेंगे नमक स्वाद के अनुसार और एक टीस्पून लाल मिर्च पाउडर और उसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। उसको बहुत अच्छी तरह से फेंटना है। अब हम बाकी बची हुई मटन चॉप्स को ये एक मिक्सचर में अच्छे से मिला के वही फ्राई पैन में, वही तेल में लो फ्लेम पे फ्राई करने रख लेंगे। ये मेरा वीडियो थोड़ा धुंधला हो गया है तो मुझे माफ़ कीजिए। फ्लेम पे गोल्डन ब्राउन कलर हो, वहाँ तक उसको अच्छे से फ्राई कर लेना है। बाकी बचा हुआ एक मिक्सचर उसको ऐसे ऊपर से डाल देना है और साइड चेंज करके अच्छे से उसको ऐसे गोल्डन ब्राउन कलर हो, वहाँ तक उसको फ्राई कर लेना है। ये हमारी एक मटन चॉप्स भी बन के रेडी हो गई। दोनों मटन चॉप्स गर्मा गर्म खाने में बहुत अच्छी लगती है। अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए।